Hello guys, welcome back to another video. तो गाइस इस वीडियो में हम लोग sadbhav engineering की टेक्निकल एनालिसिस करेंगे। तो गाइस जो लोग sadbhav engineering को फॉलो करते हैं उन लोग को पता ही होगा कि कंपनी 2008 में जहाँ पे मिल रहा था अभी उसी प्राइस पॉइंट पे आप लोगों को फिर से मिल रहा है आफ्टर 14 ईयर्स, ठीक है, 14 लॉन्ग ईयर्स। एंड कंपनी अभी अपने स्ट्रॉन्गेस्ट सपोर्ट के आसपास ट्रेड कर रही है, जिसके नीचे आज तक क्लोजिंग नहीं हुआ है। अगर इसके नीचे क्लोजिंग हो जाता है तो नीचे की तरफ मल्टी ईयर ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है। तो काफ़ी सारे लोग घबराए हुए हैं कि करे तो करे क्या, और बहुत सारे लोग ट्रैप्ड हो चुके हैं। तो इसीलिए मैं ये वीडियो स्पेशली बना रहा हूँ। तो चलिए कंपनी की डेली चार्ट पे और देखते हैं कि अभी आप लोग क्या एक्सपेक्ट कर सकते हो एंड क्या करना चाहिए आप लोगों को। अगर आप लोग की होल्डिंग है तो भी, और अगर आप लोग फ्रेश एंट्री के बारे में सोच रहे हो तो भी क्या करना चाहिए उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो गाइज़ यहाँ पे हम लोग एनएसई के डेली चार्ट पे आ चुके हैं। अगर आज के बारे में डिस्कस करें तो आज ये कंपनी 1.67% डाउन थी, और यहाँ पे अगर देखा जाए तो ज़बरदस्त सेलिंग प्रेशर है इस कंपनी में। जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हो पिछले कुछ दिनों से ज़बरदस्त सेलिंग हो रही है। ये जो येलो लाइन आप लोग को दिख रहा है ये 20 डे की एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है। एवरेज से भी ज़्यादा की वॉल्यूम निकल के आ रही है एंड ज़बरदस्त सेलिंग हो रही है कंपनी में, ठीक है। और यहाँ पे अगर ग्रीन कैंडल भी देखा जाए तो ग्रीन कैंडल की जो वेट है वो नीचे की तरफ है, मतलब बायर्स यहाँ तक पुश करके लेके, लेकिन वापस सस्टेन नहीं कर पाया कंपनी, अभी नीचे गिर गया फिर से एंड नीचे जाके क्लोजिंग किया है। तो आज भी सेलिंग हुआ है कंपनी में, ज़बरदस्त सेलिंग हुआ है। आज भी एवरेज से ऊपर की वॉल्यूम निकल के आई है। एंड ये जो सपोर्ट के बारे में मैं डिस्कस कर रहा था वो है ये तेईस रुपये के आसपास का सपोर्ट। अगर 2008 से मैं आप लोगों को चार्ट दिखाऊँ इस कंपनी का, 2006 के आसपास ये कंपनी लिस्टेड हुआ था, तब से ये लेवल कभी भी ब्रेकआउट नहीं हुआ। जैसे कि मैं यहाँ पे काफ़ी ऊपर के लेवल्स भी दिखाया था इस कंपनी ने। और यहाँ पे अगर 2007-8 के बारे में डिस्कस करें तो गाइज यहाँ पे आप लोग देख सकते हो 2009 के आसपास, 2008 की एंड एंड 2009 की स्टार्टिंग में ये कंपनी यहाँ पे थी। एंड उसके साथ साथ 2007 के शुरू में भी ये कंपनी यहाँ पे थी, ऑलमोस्ट बोल सकते हो लिस्टिंग प्राइस के आसपास ही 2006 को ये कंपनी लिस्टेड हुआ था। तो तब से ये जो लेवल है ये अटूट है, ये अब तक ये अभी तक ये लेवल नहीं टूटा है। अगर ये टूट जाता है तो मल्टी ईयर ब्रेकआउट देने के साथ साथ बहुत ही नीचे के लेवल आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हो फ्रॉम दिस कंपनी. जब भी मल्टी ईयर ब्रेकआउट होता है, जैसे कि टाटा मोटर्स में हुआ था बैक इन सितंबर या अक्टूबर, बहुत ही बढ़िया तीन सौ रुपये का शेयर पाँच सौ साढ़े पाँच सौ रुपये तक पहुँच गया था। अगर मल्टी देखो अगर नॉर्मली फिफ्टी टू का ही ब्रेकआउट होता है तो ऑब्वियस सी बात है बहुत ही बढ़िया रिटर्न देके चले जाता है, चाहे कोई भी स्टॉक हो, पेनी स्टॉक हो या ब्लू चिप कंपनी हो। और यहाँ पे हम लोग बात करें मल्टी ईयर ब्रेकआउट की, तो अगर मल्टी ईयर ब्रेकआउट होता है तो at least sixty to seventy percent की return in blue chip company also आप लोग को देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे तो पेनी स्टॉक है, तो अगर ये तेईस रुपये के लेवल से गिरती है तो ये इलेवन पॉइंट फाइव का निकल के आती है पोटेंशियल लेवल, मतलब फिफ्टी परसेंट डाउनफॉल, ठीक है।
राउंड फिगर कर देते हैं बारह रुपये के लेवल, बारह रुपये की भी लेवल दिखा सकते हैं, दस रुपये की भी लेवल दिखा सकते हैं। अगर यहाँ से गिर जाती है तो कहाँ के कहाँ पे जाके रुकेगी वो किसी को नहीं पता है। Let's hope for the best. और रही बात जिन लोगों का होल्डिंग है अभी, जो लोग ट्रैप्ड हो चुके हैं, तो देखो गाइस अगर बाई चांस आप लोगों को स्टॉप लॉस लगा लेना है, स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस, उसको ट्रेल नहीं करना है। अगर बाई चांस ये जो लेवल तेईस रुपये का लेवल अगर इसके नीचे क्लोजिंग हो जाता है तो गंदा गिरेगा, बहुत ही बड़ा लॉस आप लोग फेस कर सकते हो अगर आप लोग होल्ड करके रहते हो। तो अगर मान लेते कि आप लोगों को अभी पर शेयर दस रुपये का लॉस हो रहा है, तो अगर यहाँ से गिर जाता है तो इससे और दस रुपये जोड़ लो। इसीलिए बोल रहा हूँ होल्ड मत करो। अगर तेईस रुपये के नीचे गिर जाता है तो सिंपली एग्जिट। हाँ, हो सकता है कि बीस रुपये के लेवल से ये फिर से बाउंस बैक दे दे, लेकिन सिंपली एग्जिट, उसके चांसेस कम है। अगर मल्टी ईयर ब्रेकआउट होता है तो बहुत ही नीचे के लेवल ये कंपनी दिखा सकती है। और अगर स्विंग ट्रेडर्स के बारे में डिस्कस करें तो गाइज ये जो आप लोगों को twenty three to twenty eight का लेवल दिख रहा है, इसको आप लोग नो ट्रेडिंग जोन मान के चलो। इसके अंदर कंसोलिडेट भी कम कंपनी कर सकती है, तो wait for the breakout of this level. अगर अट्ठाईस के ऊपर या तो फिर उनतीस के लेवल के ऊपर क्लोजिंग करती है कंपनी, तब आप लोग बाय करके चल सकते हो for the target of thirty eight, forty seven, fifty six, seventy one, eighty and ninety two point eight. ठीक है, ये हो गया सभी के सभी लेवल्स। और रही बात कंपनी की फंडामेंटल्स की, तो कंपनी प्रॉफिटेबल कंपनी है एंड बहुत ही बढ़िया अर्निंग्स भी है इस कंपनी की, जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। प्रॉफिटेबल कंपनी है तो इसीलिए मुझे लग रहा है कि इसके नीचे की इससे नीचे गिरने की चांसेस कम है, क्योंकि मार्च क्वार्टर की रिजल्ट कभी भी आ सकती है। कल से F Y twenty three start हो जाएगा, तो हो सकता है इससे नीचे ना गिरे। और अगर मार्च क्वार्टर की रिजल्ट में लॉस है तो फिर कम प्रॉफिट देखने को मिलता है, तो ज़रूर इसके नीचे गिर जाएगी। तो अगर आप लोगों का अभी भी पोजीशन बना हुआ है तो wait for the breakdown of twenty three की लेवल। अगर ट्वेंटी यहाँ से बाउंस बैक देते तो बहुत बढ़िया, इतने दिन आप लोग होल्ड करके रखे हुए तो कुछ दिन और सही। तो अगर देखो अभी निकलने का कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है, जितना गिरना था गिर चुका है। अगर तेईस के नीचे गिरता है तो ही एग्जिट करो, अदरवाइज होल्ड करके रखो। बढ़िया कंपनी है, मतलब प्रॉफिटेबल कंपनी है, बढ़िया नहीं बोल रहा हूँ, फंडामेंटल्स मैंने देखा भी नहीं कंपनी की, सिर्फ और सिर्फ टेक्निकल्स बोल रहा हूँ। बढ़िया कंपनी है, प्रॉफिट बना के देखे जा सकता है। अगर ऊपर के लेवल देखा जाए तो कंपनी जो है वो ऑलमोस्ट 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 लगा लो यहाँ पे कहाँ से साढ़े चार सौ, चार सौ रुपये के लेवल से गिरा है, तो अगर सौ रुपये के भी लेवल दिखा देती है तो बहुत ही बढ़िया रिटर्न आप लोगों को मिल जाएगा, ठीक है। तो guys that's it for this video, अगले वीडियो में मिलते हैं गाइज, thanks for watching. और गाइज अगर आप लोगों के मन में कोई भी डाउट या क्वेरी रहती है स्टॉक मार्केट या किसी भी स्टॉक से रिलेटेड, तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हो, या तो फिर मेरे Instagram का लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ पे भी जाके डीएम कर सकते हो for an one on one conversation. Thanks again for watching guys, bye guys, and definitely guys stay safe.